नमस्कार, Dainik Bhaskar डॉट कॉम और Max Life Insurance in association with money Bhaskar dot com presents सवाल पैसे का बजट 2019। आज हम विभिन्न सेक्टर के एक्सपर्ट से बात करने जा रहे हैं बजट के बारे में, लेकिन उससे पहले हम जान लेते हैं क्या है जनता की राय।
तो एज ए एम्प्लॉई मैं चाहता हूँ कि एटीसी की भी लिमिट बढ़ाई जाए, जैसे कि वो डेढ़ लाख है, वो कम से कम बहुत लंबा अरसा हो चुका है उसके डेढ़ लाख का, उस उस लिमिट को भी बढ़ाना चाहिए। और उसके अंदर एटी डी में जो है बेनिफिट हमारे जो पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये हैं उन्हें पचास पचास हज़ार रुपये करना चाहिए। इससे जो लोअर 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 लेवल का एम्प्लॉई है उसे काफ़ी बेनिफिट मिलेगा।
income tax का दायरा है, जो टैक्स एग्जेम्पशन है, उसको दो जो टू टू पॉइंट फाइव लाख जो है उसको डबल किया जा सकता है।
सबसे बड़ी चीज़ है कि जितने भी प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज है उसमें ग्रेजुएटी का जो पीरियड है तीन साल किया जाए। और उम्मीद करते हैं कि बजट ऐसा है जो हर देश के हर नागरिक तक इसका इसकी सकारात्मक सोच और उसके फ़ायदे मिलते रहें।
आपने जनता की राय तो जान ली बजट के बारे में, लेकिन अब हम आपको बताने जा रहे हैं टैक्स के बारे में, जो जनता की सबसे बड़ी चिंता का विषय होता है। और इसके बारे में हमारे साथ है टैक्स एक्सपर्ट हिमांशु कुमार, जो को फाउंडर भी हैं Hello Tax के, और इनसे हम बात करते हैं और सवाल करते हैं कि टैक्स में क्या बदलाव इस बजट में हो सकता है। हिमांशु जी, ये बताइए कि टैक्स को लेकर सबसे ज्यादा चिंता होती है लोगों के दिल में जब बजट पेश होता है, तो इस बार आपको लगता है कि कुछ बड़ा बदलाव सरकार कर सकती है, कुछ राहत दे सकती है?
देखिए, बजट की अगर हम बात करें तो बजट तो आने वाला है, लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यह है कि एक इलेक्शन का भी माहौल है। तो इस बार बजट ऐसा नहीं है कि केवल आप बजट को प्री बजट की तरह देखेंगे, इसको दो एस्पेक्ट से देखने की जरूरत है। पहली चीज़ ये कि एक तो इलेक्शन है तो मिडिल क्लास को क्या मिलने वाला है, साथ के साथ अगर एक चीज़ और देखें, कुछ दिन पहले गवर्नमेंट ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बिल लेके आया है सवर्णों के लिए, उसमें जो लिमिट दी गई है वो भी एक बेंचमार्किंग की गई है कि 8 लाख के अगर नीचे है तो आप गरीब हैं, अगर मैं उस तरह से बात करूँ तो। अब थोड़ा सा कंफ्यूजन मेरा ये हो गया कि अगर हम टैक्स लिमिट की बात करें तो 2.5 लाख की है, वहाँ 8 लाख की है और इलेक्शन आने वाला है। ये तीनों कॉम्बिनेशन बना के जो मुझे लगता है कि जो लिमिट है वो 5 लाख से 6 लाख के आसपास हो जानी चाहिए। इसमें मुझे कोई आ, मतलब कहीं सेकंड थॉट नहीं है। लेकिन जो क्वेश्चन जो सबसे बड़ा आने वाला है कि गवर्नमेंट के पास डेफिसिट बहुत हाई है। डेफिसिट हाई होने के कारण अब क्या है कि गवर्नमेंट आपको बेनिफिट देना चाहती है, लेकिन बेनिफिट दे तो कहाँ से दे? तो गवर्नमेंट कुछ ऐसे सॉल्यूशन लेके आएगी जिसका इंपैक्ट डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपके एनपीए से होगा, यानी कि कुछ लिमिट्स तो दिए जाएंगे, साथ के साथ आपको एटीसी में भी चेंजेस दिखेंगे, लेकिन जो एटीसी में चेंजेस होंगे उसका कहीं ना कहीं इंपैक्ट मनी मार्केट से दिया जाएगा। मनी मार्केट का मतलब ये होगा कि हो सकता है गवर्नमेंट कुछ ऐसे टूल्स लेके आए, ऐसे इक्विपमेंट लेके आए, आरबीआई कुछ बॉन्ड लेके आए कि अगर आप इस बॉन्ड में पैसा लगाते हैं तो आपको एक्स्ट्रा पचास हज़ार और लाख रुपए का बेनिफिट एटीसी में भी दिया जाएगा, लेकिन वहां पे लॉकिंग पीरियड किया जाएगा।
तो अभी अभी एटीसी में 1.5 लाख तक की लिमिट है, तो आपको क्या लगता है कि ये 2.5 लाख या 2 लाख तक जा सकता है?
देखिए, 1.5 लाख नहीं, टेक्निकली 2 लाख है, एक लाख पचास हज़ार प्लस फिफ्टी थाउजेंड।
ये ये लिमिट भी बहुत दिनों से अगर आप देखें तो रिवाइज नहीं हुई है, इसको भी रिवाइज किया जाएगा। इसको रिवाइज इसलिए भी किया जाएगा कि अगर आप देखें तो एक तो लॉन्ग टर्म जो कैपिटल गेन था उसको विड्रॉ कर लिया गया, उसका भी कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली एक मिडिल क्लास पे इंपैक्ट आया है। तो उसको रिवाइव करने के लिए गवर्नमेंट कुछ ऐसे बॉन्ड लेके आएगी या इस तरह की चीज़ें लाएगी जिससे उसका कैपिटल इन्फ्यूजन भी हो। गवर्नमेंट का बहुत बहुत एक क्लियर एजेंडा होगा कि आपको टैक्स बेनिफिट दिया जाए, लेकिन टैक्स बेनिफिट देने के बाद जो नुकसान हो उसकी भरपाई भी कैसे हो।
तो कुल मिलाकर आप ये कहना चाह रहे हैं कि पाँच से छह लाख तक की सीमा हो जाएगी जो अभी ढाई लाख की है, और एटीसी जो डेढ़ लाख का है वो दो लाख का है, वो ढाई लाख तक का हो सकता है। तो छः साढ़े छः सात लाख रुपए तक कमाने वाले टैक्स के दायरे से बाहर हो जाएंगे।
देखिए, ये तो कहना बाहर होंगे नहीं होंगे ये तो अभी बहुत जल्दीबाजी होगी जब तक कि बजट नहीं है, एक तरह का स्पेकुलेशन है। एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ जो देखने में आ रही है, अभी सुनने में भी बहुत जगह से आ रहा है, पिछले साल स्टैंडर्ड डिडक्शन इंसर्ट किया गया था, उसकी वजह से दो जो कंपोनेंट थे वो उनको हटाया गया था। हो सकता है कि इस बार उसको भी इंट्रोड्यूस कर दिया जाए, क्योंकि ये एक इंडस्ट्री की डिमांड थी कि ये करना ही चाहिए। तो वो भी दोनों जो आपके बेनिफिट थे, अलाउंसेस थे, उसको रिस्टोर करने की बात हो रही तो वो भी रिस्टोर हो सकता है। यानी कि अगर आप देखें तो तीन पॉइंट ऐसे हैं जो मिडिल क्लास को डायरेक्ट आपके टैक्स सेविंग पे इंपैक्ट करेगा। एक तो आपका जो स्लैब है वो डबल होना मोटा मोटी कंफर्म है, उसमें मुझे वो होना है उसमें, क्योंकि एक तो इलेक्शन का मामला है, इलेक्शन आपके सर पे, और मिडिल क्लास को आपको कहीं ना कहीं एक बार जीएसटी के कारण मिडिल क्लास में कहीं ना एक बात है कि आप मिडिल क्लास को इग्नोर कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट को इस प्रॉब्लम से भी निकलना है इलेक्शन में जाने के लिए।
मतलब वो ढाई लाख से पांच लाख हो जाएगा,
साथ के साथ एक मिडिल क्लास को एक बेनिफिट भी चाहिए, क्योंकि अगर आप देखें तो जीएसटी से कहीं ना कहीं इंपैक्ट तो आया, इन्फ्लेशन है, तो गवर्नमेंट जो एक्सपेक्ट कर रही है कि मिडिल क्लास उसके साथ रहे, उसके लिए उसको कुछ ना कुछ रियायत देना होगा। तो ढाई लाख का पाँच लाख हो ना हो, लेकिन इसके आसपास रहेगा, हो सकता है छः लाख भी हो जाए। दूसरा जो आपका एटीसी का जो डिडक्शन था उसमें भी आपको थोड़ी बहुत रियायत देखने को मिलेगी, पचास हज़ार से एक लाख के आसपास। साथ के साथ जो स्टैंडर्ड डिडक्शन की वजह से जो चीज़ें रिस्टोर करने की बात चल रही वो हो सकता है। और एक, एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है, अगर अभी आप इस टैक्स स्लैब्स को देखेंगे, पाँच, बीस और तीस परसेंट का
पांच टैक्स की दर जो है उसमें
दर है। गवर्नमेंट चाहेगी, क्योंकि डायरेक्ट कोड भी आने वाला है, डायरेक्ट कोड अभी तो डीटीसी भी आने वाला है, तो गवर्नमेंट इन सब फ्रंट पे एक मिडिल क्लास को हो सकता है कि रियायत दे कि दस का भी इंट्रोड्यूस कर दे,
मतलब वो पांच का स्लैब
आ, उसको भी रहने देंगे, उसको भी वो छुएंगे नहीं, उसको भी रहने देंगे और बीच में दस का स्लैब भी दे देंगे। तो कहने का मतलब आप बीस पे नहीं जाएंगे, चांसेस इसके भी बहुत हाई हैं, क्योंकि आप देखें टैक्स में पंद्रह परसेंट का गैप है, पाँच से सीधा बीस जाना थोड़ा सा ना आ, मतलब उसको आप कह सकते हैं कि एक टैक्स के सिस्टम से भी सही नहीं, इतना बड़ा गैप नहीं है, अभी तक कभी नहीं रहा है जब तक मैं जितने सालों से मैं देख रहा हूँ।
पांच के बाद सीधा बीस पर नहीं जाएंगे।
तो कहने का मतलब कि ये पॉइंट है जिसमें कि मिडिल क्लास को अच्छी खासी,
कुल मिलाकर मिडिल क्लास को राहत मिलने जा रही है इस बजट में इलेक्शन होने की वजह से। लेकिन कॉर्पोरेट टैक्स के बारे में आप क्या कहेंगे? क्या कॉर्पोरेट टैक्स में भी लो कंपनियों को सरकार कुछ राहत दे सकती है, क्योंकि उनका डिमांड है कि इससे पैसा जनरेट होगा और फिर वो इन्वेस्ट कर पाएंगे?
देखिए मुझे तो नहीं लग रहा है, क्योंकि अगर पीछे देखें तो ऑलरेडी उसमें कॉर्पोरेट टैक्स को पच्चीस परसेंट कर दिया गया है, तो कुछ लिमिट उसके दिए गए हैं, मुझे नहीं लग रहा है कि कॉर्पोरेट टैक्स में, क्योंकि अगर अभी के टाइम में आप कॉर्पोरेट टैक्स को टच करेंगे तो इसका मैसेज क्या होगा, तो गवर्नमेंट मैसेजिंग भी देखेगी, क्योंकि अगर उन्होंने कुछ भी किया तो जो ऑपोजिशन है वो ये पॉइंट रेस करना शुरू करेगी कि ये तो केवल कॉर्पोरेट के लिए काम करते हैं, मिडिल। तो मुझे नहीं लग रहा है कि इस बार कॉर्पोरेट को, हाँ इस बार मिडिल क्लास और एग्रीकल्चर सेक्टर में आप बहुत ही राहत देखेंगे, क्योंकि ये दो ऐसे सेक्टर है जो कि आपके इलेक्शन को भी इम्पैक्ट करेंगे और जहां लिटरली ज़रूरत है दोनों सेक्टर में। तो इस दो सेक्टर में आप बहुत ही अच्छा बजट देखने को मिलने वाला है हमें।
अच्छा, मोदी सरकार हमेशा कहती है कि आप टैक्स दें, ईमानदारी से टैक्स दें, तो, तो क्या ईमानदार टैक्स पेयर्स को कोई राहत, एक्स्ट्रा इंसेंटिव या कोई अतिरिक्त राहत देने की बात हो सकती है इस बजट में?
देखिए, इस पे मैं कोई कमेंट तो नहीं करूंगा कि ईमानदार का परिभाषा सबके लिए अलग हो सकता है, तो ईमानदार का क्या डिफिनीशन है ये अपने आप में एक बहुत मतलब क्वेश्चन ऐसा है कि जिसमें कहा नहीं जा सकता कौन ईमानदार है। लेकिन जो salary class लोग हैं उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होता है, क्योंकि आपकी जो आमदनी होती है वो टीडीएस कटने के बाद आता है, तो आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, बहुत ऑप्शन आपके पास नहीं होता है। तो एक तरह से देखें तो हमारे सबसे ईमानदार टैक्स पेयर हमारे salary class है, और मुझे उम्मीद है कि इस बार बजट में उनको अच्छा खासा राहत मिलेगा और जो टैक्स सेविंग के जो इक्विपमेंट्स हैं उनको कहीं ना कहीं गवर्नमेंट प्रमोट करने की भी बहुत तरह से कोशिश करेगी।
लेकिन इससे कहीं ना कहीं सरकार के राजस्व पे भी असर पड़ सकता है। अगर वो राहत देती है, एक तरफ मिडिल क्लास को राहत मिल जाएगी, लेकिन जो हमारा टैक्स कलेक्शन है वो कहीं ना कहीं प्रभावित हो सकता है। आप
देखिए, ये मैंने अगर आप स्टार्टिंग में देखें तो मैंने एक बात बोला था, एनपीए से भी देश जूझ रहा है। अगर पूरे गवर्नमेंट को देखें तो मुझे लगता है कि अगर गवर्नमेंट बहुत स्मार्टली प्ले करेगी तो रियायत देते हुए एनपीए को हैंडल करेगी बहुत हद तक। कैसे? बैंक को वर्किंग कैपिटल चाहिए, आज की डेट में हर बैंक को वर्किंग कैपिटल, क्योंकि एनपीए की वजह से उनका जो लिक्विडिटी लिक्विडिटी का जो मामला है ना वो बहुत प्रॉब्लम हो चुका है। तो गवर्नमेंट के पास सबसे जो सही सॉल्यूशन ये है कि एटीसी के लिमिट्स को बढ़ाए और वहाँ लॉक इन लगाए कि पाँच साल अगर आपने पैसा लगाया तो आपको ये बेनिफिट और ये इंटरेस्ट मिलेगा। यानी कि मिडिल क्लास एक बहुत बड़ा नंबर है, उस मिडिल क्लास को अगर आप बेनिफिट देके मार्केट से कनेक्ट करेंगे तो आप इजीली पैसा रीच कर पाएंगे। जिसको कैपिटल आप पाँच साल, चार साल, छः साल, जो भी वो गवर्नमेंट का अपना डिसीजन हो सकता है, वो तीन साल हो, हो सकता है पाँच साल हो, लेकिन एक पाँच साल एक बहुत स्टैंडर्ड टाइम माना जाता है किसी के लिए। तो उसके थ्रू मुझे लगता है कि गवर्नमेंट बहुत ही अच्छा कैपिटल भी रेज कर पाएगी। और ये एक कहते हैं ना कि एक तीर में दो निशाने हो जाने, आपने वर्किंग कैपिटल भी रेज किया और अब रही बात जो आपके नुकसान की, जो बुक पे नुकसान आएगा, बुक पे नुकसान तो आएगा, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इंपैक्ट जब देखेंगे उस वर्किंग कैपिटल का, तो बैंक को राहत मिलेगी, तो उसकी भी लायबिलिटी कहीं ना कहीं आपके बुक पे आनी थी। तो आपको बहुत स्मार्टली प्ले करने का टाइम है और मुझे लग रहा है कि गवर्नमेंट इसी तरह से कुछ ना कुछ करेगी और दोनों को बिना कुछ किए अपने राजस्व के घाटे को भी कंट्रोल करेगी एनपीए फैक्टर को भी देखेगी और मिडिल क्लास को भी देखेगी, और इस तरह से मुझे लगता है कि ये एक बीच का बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन हो सकता है।
पिछले बजट में ये कहा गया था कि आपके सेविंग्स पे अगर आप पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा, पचास हज़ार रुपये तक की अर्निंग पे कोई टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन वो अभी दस हज़ार तक ही सीमित है। तो क्या इस बजट में उस पर भी सरकार विचार कर सकती
देखिए, मुझे नहीं लग रहा है क्योंकि बहुत फ्रंट खुले हुए हैं। स्टैंडर्ड डिडक्शन अगर आप देखें, अगर वो बढ़ गया, स्टैंडर्ड डिडक्शन एक तो इंसर्ट हो गया इस साल, उसके अलावा अगर जो लिमिट है अगर ढाई से पाँच हो गई, यानी कि बहुत बड़ा आ, मतलब आप कह सकते हैं टैक्स का इम्पैक्ट यहाँ पे भी आ रहा है। तो मुझे नहीं लग रहा है कि अगर आपके लिमिट्स को ऊपर कर दिया गया तो आप इधर कहीं राहत देखेंगे, वो होना भी नहीं चाहिए, ये डबल बेनिफिट हो जाएगा। यानी कि आप मेजर फोकस रहे कि आप लिमिट पे ही आपको जो और एटीसी में, क्योंकि एटीसी इसलिए मुझे लगता है, ये मेरा पर्सनल मानना है कि इसका मनी मार्केट के साथ बहुत गहरा नाता है और इसके थ्रू आप मनी मार्केट को कंट्रोल कर सकते हैं एज ए वर्किंग कैपिटल, और गवर्नमेंट इसको थोड़ा सा ढंग से प्ले करे तो, तो जो कैपेक्स की प्रॉब्लम है उसको भी रिड्यूस कर सकते हैं। तो मुझे नहीं लग रहा है कि वहाँ पे आपको कोई बहुत रियायत देखने को मिलेगी। ये अगर फ्रंट ही हो जाए तो आपको बहुत अच्छा खासा टैक्स बचा पाएंगे, बहुत ही अच्छा टैक्स आप बचा पाएंगे।
हिमांशु जी, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी। आखिरी सवाल ये कि आपके नज़र में, आपकी नज़र में ऐसा सरकार को क्या करना चाहिए जिससे मिडिल क्लास को भी राहत मिले, सरकार का राजस्व भी नहीं घटे और हमारा एनपीए भी कम होने में उससे मदद मिले, तो ऐसे क्या कदम होने चाहिए?
देखिए, मैं तो मेरा जो पर्सनल मानना है कि अगर गवर्नमेंट एटीसी को ढंग से चैनलाइज करे, क्योंकि आपके पास पैसा किसके पास है, एंड ऑफ द डे जो salary class, middle class public है जो इन्वेस्ट करती है, वो स्पेकुलेशन नहीं करती, वो इन्वेस्ट करती है। स्पेकुलेशन इन्वेस्टमेंट में बहुत फ़र्क होता है। जो बड़े प्लेयर्स हैं वो पैसा लेके आते हैं, आज पैसा लगाया कल विड्रॉ कर लिया, वहाँ लॉक इन नहीं है, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितने टाइम के लिए। मिडिल क्लास क्या है कि वो लॉन्ग टर्म प्लानिंग करता है कि पंद्रह साल, दस साल, बीस साल बाद उसकी बेटी की शादी करनी है, बेटे को एजुकेशन देना है, घर खरीदना है, तो जो प्लानिंग है बहुत लंबी होती है। अगर आप इस लंबी प्लानिंग को इस तरह से मनी मार्केट के साथ कनेक्ट करें कि उसको टैक्स बेनिफिट हो जाए और एक अच्छा इंटरेस्ट भी मिले
और एक मुफ्त पैसा भी मिल जाए।
और एक मुफ्त पैसा भी मिल जाए, अगर इस तरह से आप चैनलाइज कुछ करते हैं, कुछ इक्विपमेंट्स, बॉन्ड लेके आते हैं, तो आपका वर्किंग कैपिटल का जो प्रॉब्लम है वो भी सॉर्ट आउट हो जाएगा और मिडिल क्लास को फायदा ये हो गया कि उसके लिए एक अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी, लेकिन उस इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी के लिए आपको ध्यान रखना होगा कि उसको मार्केट कॉम्पिटिटिव भी रखें। आप प्रोडक्ट लाएं लेकिन अगर नहीं चले तो कोई इस प्रोडक्ट का कोई फायदा नहीं है। तो आपको मार्केट को ध्यान रखते हुए, उसकी एक्सपेक्टेशन को ध्यान रखते हुए और मिडिल क्लास की रिक्वायरमेंट को ध्यान रखते हुए प्रोडक्ट आपको ड्राइव करना होगा, जिसको मनी की मिडिल क्लास लगे कि हमारे लिए, और अगर हम इसमें जाते हैं तो लॉन्ग टर्म में हमारा इसमें बहुत फायदा है। ये मैसेजिंग जब तक नहीं जाएगी तब तक कुछ नहीं होने वाला है। आप कोई भी प्रोडक्ट लाएं, फिर घूम मतलब मामला वहीं हम घूम के आ जाएंगे। तो ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये एस्टेब्लिशमेंट को ये विश्वास देना कि ये मिडिल क्लास के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है।
धन्यवाद हिमांशु जी, आपने बहुत अहम जानकारी दी। और अगर सरकार ऐसा करती है तो आम लोगों को, मिडिल क्लास को बहुत बड़ी राहत मिल जाएगी इस बार, खास करके सैलरीड क्लास को, और इससे देश की जनता भी खुश होगी और सरकार के राजस्व में भी बढ़ोतरी होगी। धन्यवाद।